हेलो गुड मॉर्निंग तो गाइस हमारा डे फोर है और कल हमारे बाबाजी के दर्शन बहुत बढ़िया होगे और रात को आठ या नो बजगे थे और यहां का जो वैदर है बहुत ही ठंडा है वाई चिल वैदर है वो टेंट के अंदर हमने स्टेडिया था और यह हमारे सारे जवान रेडी हैं भी सब रेडी है अब नीचे अब उतराई करेंगे और हम लगबग कितने बज़ें चे गंटे लग जाएंगे छे गंटे में अपने स्थान पर पहुंच जाएंगे जह हमारा होटल है वहां पर हमारा समान रखा हुआ हमारी बाइक्स रखी हुई है और आ आरे ना मरे शाएंगे हुआ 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 है तो गाइस मैं अब भी यहां आप से आया हूं शौटकट से बहुत ही डेंजर्स है यह वादा और हमारे साथी पता नहीं आके बीछे होगे हैं अब मैं उनका बेट कर रहा हूं और अभी देखता हूं कहीं अच्छी जगह बैठता हूं रुपता हूं सब आज एंगे फिर चलेंगे मिलके और यह रास्ता है अभी बिल्कुल डाउन पर जाना है आज तो काफी इजी है कल तो बहुत हालत खराब होगी थी चड़ते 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 छोटी ली चोड़ी यहां अभी हम पहुंचेंगे यहां पर बेगफर्स करनेंगे त्यार शुरू होगी है सोबेश्य बज़े से शुरू हो जाती है क्षामने आ रहा है यह दिखो सुबेश्य श्यां पूचे बज़े हैं अदिखार जाना है आज एक बार दूबगे अभी एक हमने लिया है टीब्रेक और यह हैलिपैड है छोटी हली-चोली में हम पूँछ गये हैं मलब कर शाड़े चार किलोमेटर से उपर हमने डिस्टेंस कवर कर गी हैं साड़े पांच छले थे छे बजे छे सब शे बजे तो टो गंटे में हमने जाते हैं तो पहुत एजी रहता है तो थोड़ा हमको समल दें उतरना पड़ता है तो यह प्राइजनसी में आगड लेंड करना हो तो यहां पर भी लैंड कर सकता है रेस्क्यू और पुछ हो यह हमारे सारे भाई उफलोग के सामने यह सुरेंडर भाई चाहि का मजा लेते हु कि बुंदा बांदी शुरू होना ही लगी है और वह जो ब्रीज दिया रहे है उस ब्रीज के क्रोस होके पल्ली तरफ जाना हमने और वहां पर थोड़ी फोटोग्राफी वहां पर थोड़ी फोटोग्राफी भी करेंगे और हम 11,775 फूट 11,700 फिफ्टी फूट से नीचे आ जाते समय गौरी गुंड तक देखते हैं रेंकोट पहनेंगे अगर ज्यादा बारिश होई तो मौर देन हाफ डिस्टेंस कवर कर लिया है और ऐसे ऐसे वाटर स्टीम बहुत सारे मिलेंगे रास्ते में अगर आप वाटर बोटोल लाते हैं साथ में तो यहां से पानी बर सक बहुत ही प्यारा माटरफॉल है और हलकी फिलकी बुंदाबादी शुरू होगी है यह पूरा ट्रैक गिला हो गया है अभी तो रेंकोट नहीं पहल रहा है थोड़ी देर आगे जाके देखता हूं अगर बुंदाबादी ज़्यादा होई तो हम अपना रेंकोट पहनेंगे पीछे आ रहे हैं गोरब भाई हमारे यह इस तरह की बग्यां आती है और यह टोक रहा है इनमें आप सफर कर सकते हैं साथ जार रुपे बग्गी के यहां इस पाल की यह बग्गी के पता नहीं कितने का रहा है हम पहुच गए है मलडास्मी रिगर के बिल्ट के उपर खरें और यह जूल रहा है जूलने वाला सुस्पेंशन बिरी जाए है और यह मैं दूसरी साइट का भी दिखा देता हूं यह देखिए है दूसरी साइट का और हम सबसे उचाही से आया है यहां से वह वह उपर उससे भी बहुत आगे जाके बहुत दन एट और नाइन किलोमेटर हमने कवर कर लिया है बस थोड़ा सा रास्ता रह गया है और विमा काली आने वाला है और उसके बाद गोरी कुंड आजेगा उसके लाएगे बार्डा वृ यह जाईएट यह सामने लिखा बोट बीमबली और यह beautiful waterfall बहुत ही शांदर waterfall आई है मैं पहले भी दिखा था आपको beautiful beautiful track यह सामने देख रहे हैं यह new track बनावा है यह हम जिस पर जल रहे हैं यह old track है हमने jacket उतार दिय है गरमी लगए लगी थी जो मैं वहाँ से पैन के चले थे बहुत ही ठंटी शुबह तो और अब गर्मी शुरू हो गी है और सामने मेरे बहुत भूटिफल वाटरफॉल आए इस ने दिखाँ यह देखिए है, कितना शांदार वाटरफॉल है और यह बहुत ही उचाई से आ रहा है यहाँ से कितनी उचाई से केर रहा है यह बहुत बीटिफुल है भीमवली को क्रोस कर दिया है और अब हम चल रहे हैं मोहन चटी की तरफ और थोड़ी देर में ही मोहन चटी आ जाएगा और इससे पहले मैं आपको एक बहुत ही प्यारा वाटरफॉल गिजा देता हूं इस सामने है यह देखिए बीमकाली यह जो थी बीटिफुल वाटरफॉल है क्या नाम है इसका नाम के बता है अलिफेंटा तो यह है अलिफेंटावा वाटरफॉल और यह हमारा ट्रेक अब बहुत ही कीचड कीचड हो गया नीचे यह देखिए बहुत गंदा ट्रेक हो गया यह वह ज्यादा बीड़ है गोडों की कभी बग्गी कभी पाल की विदिन वन एंड हावावार दो गंटे के अंदर अंदर शैद हम होटल पहुंच जाएंगे जिस हिसाब से हम चल रहे हैं अगर आराम कम दिया तो क्योंकि इस बार गौरिकुंट से हमें जो कैब मिलने में जादा दिक्कत नहीं होगी यह रेंच शेल्टर और इस तरह के रेंच शेल्टर जगह जगह पर मिलेंगें क्योंकि बारिश बहुत जादा हो जाती है तो उसके लिए आपको रेंच शेल्टर लेना पड़ता है दो गंटि लाइन में लगे रहें तब याके दशन हुए हैं बच छुटियों वाले दिन बिल्कुल एडवाइज नहीं करता है कि चुटी चार पंच चुटियां हो जाएं और आप गूमने निकल जाएं तो आप फच जाएंगे पहले तो ट्रैफिक में फसेंगे उसके बा हैं जंगल चट्टी और यहां पर चाय पानी बिश्राम और यहां पर टैंट भी मिल जाते हैं मार्केट हैं यहां पर जंगल चट्टी की काफी सारे जितने टूरिस्ट हैं वो मुस्ली कई बार तो जंगल चटी आप फर्स डेए यह जंगल चटी आके स्टे करते हैं और काफी ट्रैक कवर हो जाता है नीचे से गोरीकुंट से 4-5 किलोमेटर महला तीन-4 किलोमेटर का ट्रैक कवर हो जाता है तो लोग यहां पे आके स्टे करते हैं और यह है रेंज शेल्टर बटी बीड़े बाई बहुत बीड़े देखो उपर वाट लगने वाली है सबकी लंबी लंबी लाइन है एक और ब्यूटिफुल वाटरफॉल नजर आया मेरे को यह देखिए ब्यूटिफुल वाटरफॉल कर देखिए ब्यूटिफुल यहां से तीन किलोमेटर रहे गया है और दस बच के 40 मिंट हो गये हैं सुभे साड़े पांच अले थे कांटिनीव चल रहे हैं नॉन स्टॉप एक दो ब्रेक लिए हैं जाद से ज्यादा ज्यादा दिक्कत नहीं है लेकर इन भीड बहुत है इस रूट पर दो दिन से कांटिनीव तकड़ी भीड चल रही है और यह लोग पीछे बोल रहे हैं दुगांदार की चार पांदीन होगे कांटिनीव भीड आते हुए और यह कि रहा गे सबका साइड साइड आइड और एक और वाटर फॉल बहुत ही छूटा है लेकिन दिखा देते हैं आपको अब कदर ना था आए तो आपको यह सब चीजे देखने को मिलेंगी अग्याद्स क्याइड परते है लुटिए उल वाटर पाउट मार चलते रहो धीर दीर चलते रहो चलते रहो चलते रहो अभी भैरोमंदिर को क्रोस किया है और थोड़ी पीछे हमने अभी चाय ब्रेक लिया था टी ब्रेक और निबु पानिच परके अब आगे बढ़ चोगे हैं यह हमा यहां पर जगा जगा पर यह सुलब सोचाले बने हुए तो इस चीज की आपको कोई दिक्कत नहीं होगी आपको टॉलेट जाना है कुछ जाना है तो जगा जगा पर आपको सुलब सोचाले मिल जाएंगे और साथ में पानी के लिए आपको नैचुरल वाटर जो स्टीम्स मिल जाएंगी आपको यह सब फैसलिटी होगी है लेकिन गोडों से बचके रहना आप बहाप रहें देखें बीच रास्ते में गोड़े लेके चल रहे हैं लगबग हम गोरिकुंड पहुंच चुके हैं और य और यह शेल्टर रेंज शेल्टर गोड़ा पॉइंट यहां से आपको गोड़े मिले किये कल रात को मैंने आपको गोड़ा पॉइंट दिया आया था अपना केदारनाथ मंदिर पे और यह है यहां पे गोरिकुंड के पास गोड़ा पॉइंट और गोरिकुंड यहां से जैसे जैसे मंजिल करीब आ रही है वैसे वैसे थकावन बढ़ती जा रही है क्योंकि हम कांटिन्यू चली जा रहे है और जो टाइम हुआ है इस समय ग्यारा बज के पेंतालीस मिनट ओने ग्यारा तो बारा बजे हैं तो काफी जल्दी हमने डिस्ट्राइंस कवर कर लिया है ज भीड देखो भाई क्या भीड जा रही है उपर जाके तो बुरी आलत होने वाली है लंबी लंबी लाइने लगेंगी बहुत बुरा आल है यार पूरा जाम है गोड़ों ने ऐसी तैसी कड़की है बता नहीं कैसे लोग जा रहे हैं कैसे लोग जा रहे हैं कैसे लोग जा रह सब्सक्राइब करता है नाम क्या आपका विशाल वाई मिले हमें कल कानपूर से तो मेरा चैनल है जाट्वन मील्स के दाम से यूटूब चैनल है ठीक है तो गाई बहुत नंबा जाम लगा हुआ है और पुलीस परशासन की कोई व्यवस्ता नहीं है बहुत बुरा आला है यहा गोड़े वालोने आसी तैसी करकिए पूरे रूट की लोग यह लोग नजर आ रहे हैं और गोड़े वाले बस बagn किठ है और हम आगे हैं बारा बच के आठ मिनट पे साड़े पांच ले थे और बारा बच के आठ मिनट पे हमने यहां पर गोरिकुंट में एंटर कर लिया है कि कोई सिस्टम नहीं है गोडे वालों की पूरी उंडगती है ना अपने रो में चलते हैं भीच में चलेंगे उड़ा देंगे आगे जितने भी यात्री हैं सब को उड़ाते हो जाते हैं तो बुरा आला सार उपर भी कोई कोई भी मैनेजमेंट नहीं है इससे बैटर यह गोवर्मेंट के अंडर चला जाना चाहिए उत्तरा खंड गोवर्मेंट प्लीज इस चीज़ को द्यान रखना है एक उंड जो आप देख रहे हैं यहां पे गरम पानी का सुरोत है यहां पे सुनान किया जा रहा है यहां पे और साथ में बहरी है मनाकनी रिवर जो उपर केदारनाट से आ रही है तो यह ही पे आज का हम अपना ब्लोग खतम करते हैं आपको कैसा लगा केदारनाट की यात्रा हमारी कमेंट जुरू करना जैक केदारनाट जुरू लिखना ताकि आपकी मनों कामना पूरी हो जाए और कोई भी मेरा नया ब्यूर्स है इसी तरह आपको अच्छे ब्लोग देखने को मिलेंगे तो अंत में दोस्तों राइड हार्ड राइड से बंदे मात्रमेंट जाहिन सायोनारा